Hello there boys and girls, welcome back to Bulbapedia Boyz. तो आज की वीडियो का टॉपिक होने वाला है, तो मैंने लास्ट वीडियो बनाई थी डियांथा की गार्डेवोर के ऊपर, उसमें मेरे को कहा किसी ने कि हम नॉन Legendary Pokemon की कंपैरिजन मैस्कोट या सुप्रीम मैस्कोट से नहीं कर सकते अटैक पावर में, है ना। अटैक पावर दो तरह की होती है, एक डैमेज डीलिंग वाली और एक डिस्ट्रक्शन वाली। तो जो डिस्ट्रक्शन ज़्यादा मचा सकती है, इसका बिल्कुल भी मतलब ये नहीं है कि वो डैमेज भी ज़्यादा दे सकती है किसी Pokemon को। तो ये मेरी एक सीरीज़ है जिसमें मैं सिर्फ और सिर्फ overration खत्म करने वाला हूँ सारे के सारे पोकेमॉन्स की। तो Legendary पोकेमॉन्स बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन मचा सकते हैं अपने अटैक से, क्योंकि उन्हें स्ट्रॉन्ग दिखाना है एनिमे में। अगर वो डिस्ट्रक्शन कम मचाएंगे तो वो स्ट्रॉन्ग लगेंगे ही नहीं। तो कोई Legendary Pokemon डिस्ट्रक्शन बहुत ज़्यादा मचा रहा है तो ये मतलब नहीं है कि वो डैमेज भी इतना ही ज़्यादा दे सकता है किसी अपोनेंट को। तो जैसे कि एटर्नाटस ने ओवरलोड होकर पूरे के पूरे रोज टावर को बीच में से चीर दिया, तो ये बताओ क्या इसने डैमेज अपनी एटर्नामैक्स फॉर्म में आने के बाद, जब ये अपनी नॉर्मल फॉर्म से कहीं ज़्यादा पावरफुल हो चुका है, तो उस फॉर्म में आने के बावजूद इसने कितना डैमेज दिया? ये इवन गो के सिंड्रेस और ऐश के लुकारियो को, जो कि अभी अभी विकसित हुए हैं, उन्हें तक फेंट नहीं कर पाया। दो मिनट बाद ये बिल्कुल ठीक हो गए थे। और ऐसे ही रिक्वाजा ने इतना बड़ा ब्लास्ट किया अपने ड्रैगन एसेंट से, लेकिन जब वो हिट हुआ मेगा चारिज़ार्ड के, तब ये उसे भी फेंट नहीं कर पाया। तो जितना स्ट्रॉन्ग तुम मैस्कोट या सुप्रीम mascot Legendaries के अटैक्स को समझते हो ना, उतने स्ट्रॉन्ग वो कभी भी नहीं थे। अगर तुम देखो तो इंडिया में सबके सब ओवर करने में लगे रहते हैं, लगे रहते हैं, पता नहीं क्यों करते हैं ऐसा। और मैं सीधा सीधा बता देता हूँ, मेरी कैलकुलेशंस के हिसाब से एक सुप्रीम मैस्कोट तक की अटैक पावर भी सिर्फ और सिर्फ वर्ल्ड चैंपियन लेवल की होती है। उससे ऊपर अभी तक किसी भी Pokemon की अटैक पावर नहीं दिखी है डैमेज डीलिंग में। जैसा कि मैंने कहा था कि वर्ल्ड चैंपियन लेवल का Pokemon किसी भी चैंपियन लेवल के Pokemon को तीन अटैक में हरा सकता है। तो स्टीवन के मेटाग्रोस ने तीन अटैक खाए हैं कायोगर के, स्लैम और दो आइस बीम। पर जब रिक्वाजा ने बीच में इंटरप्ट किया तब जाके स्टीवन का मेटाग्रोस कमजोर हुआ, कायोगर को ईजिली डोमिनेट कर रहा था उस टाइम पे। तो ऐसे ही यहाँ पे जायगार्ड का कोर एनफोर्सर ले लो, तो इसने मेगालिथ जायंट रॉक को पिघला दिया। तो कोर एनफोर्सर अटैक है जो कि धरती के कोर जितना गर्म है, तो उससे तो पिघलेगा ही ना। और मैं बोलूँ उस मेगालिथ को लियोन के चारिज़ार्ड का जीमैक्स वाइल्ड फायर भी पिघला सकता था। तो डिस्ट्रक्शन मचाने में मैं कह सकता हूँ कि कोई भी Legendary Pokemon बहुत आगे तक जा सकता है डिस्ट्रक्शन मचाने में, लेकिन जहाँ पे डैमेज डीलिंग की बात आती है ना, वहाँ पे वर्ल्ड चैंपियन लेवल से आगे कोई से भी Legendary Pokemon की अटैक पावर नहीं गई अभी तक। तो मैं बताना चाहता हूँ कि जो सुप्रीम मैस्कोट और Mascot Legendary होते हैं ना, इनके पास एक ही चीज़ होती है जिसकी वजह से नॉर्मल Pokemon से काफ़ी ज़्यादा सुपेरियर है। पता है क्या? वो है इंड्योरेंस। कि नॉर्मल पोकेमॉन्स के अटैक को काफ़ी इजीली सह सकते हैं, लेकिन इन सुप्रीम मैस्कोट्स को भी ऑलमोस्ट तीन अटैक तो हिट करने पड़ेंगे एक चैंपियन के Pokemon को डिफीट करने के लिए। यही है रूल। और एक और अजीब चीज़ चल रही है यहाँ पर कि अटैक का ब्लास्ट जो है वो भी अपोनेंट को डिफीट कर सकता है। तो अब मैं बताता हूँ, जो अटैक का ब्लास्ट होगा वो भी उसी टाइप का होगा जिस टाइप का वो अटैक है। मतलब कि कोर एनफोर्सर अगर ड्रैगन टाइप मूव है तो उसका ब्लास्ट भी ड्रैगन टाइप ही होगा। और अगर तुम इस कोर एनफोर्सर के ब्लास्ट के अंदर एक छोटी सी जिगली पफ भी फेंक देते हो ना, तो वो जिगली पफ जीरो डैमेज के साथ बाहर आ जाएगी। ये होता है टाइप इम्यूनिटी का मतलब। फेरी टाइप को परफेक्ट इम्यूनिटी है ड्रैगन टाइप से, तो जिगली पफ को डैमेज का कोई चांस नहीं है। तो ये सुन लो, Legendary Pokemon जो होते हैं वो एंड्योरेंस में नॉर्मल Pokemon से काफ़ी ज़्यादा अच्छे होते हैं, वो काफ़ी ज़्यादा अटैक सह सकते हैं।
लेकिन अटैक पावर में ऐसा कोई भी लेवल नहीं है जहाँ तक नॉन Legendary Pokemon नहीं पहुँच सकते। वो Legendary जितनी अटैक पावर अचीव कर सकते हैं कोई ना कोई फिनोमिना यूज़ करके। जाइगेंटामैक्स फिनोमिना आराम से किसी को भी Mascot Legendary से ज़्यादा की अटैक पावर दे सकता है, डिस्ट्रक्शन में भी और डैमेज डीलिंग में भी। तो सुनो, जो चीज़ गेम में नहीं हो सकती वो चीज़ एनीमे में भी नहीं हो सकती, ये बात अच्छी तरह से समझ लो। क्योंकि कोई भी Pokemon कंपनी का मेंबर कभी भी किसी Mascot Legendary या सुपर Mascot Legendary को भी ले आओ किसी को, लेकिन Pokemon कंपनी अपने चैंपियंस को कभी भी एक अटैक में हारने नहीं देगी। क्यों? क्योंकि चैंपियंस रीजन के प्रोटेक्टर होते हैं और Mascot Legendary रीजन के थ्रेट। तो चैंपियंस होते ही इसलिए हैं ताकि वो रीजन को प्रोटेक्ट करे। तो ये सुन लो, कोई भी चैंपियन लेवल का Pokemon आराम से तीन अटैक तक तो सह सकता है किसी भी सुप्रीम मैस्कोट तक के। और बल्कि अब तो Pokemon जर्नीज में जब गो का सिंड्रेस और ऐश का Lucario even battle frontier level तक के भी नहीं थे, तभी वो एटर्ना मैक्स एटर्नाटस के एटर्ना बीम को सह चुके थे। ऐश के Pokemon ऑलमोस्ट तगड़े से तगड़े Legendary Pokemon का अटैक खा चुके हैं, आर्कियस के, गिराटीना के, इवन एटर्नाटस तक के, लेकिन फेंट एक भी नहीं हुआ। तो अटैक पावर इजीली कंपेयर की जा सकती है नॉन लेजेंडरीज के साथ, इवन Supreme Mascot Legendary की भी। तो Mascot Legendaries और Supreme Mascot Legendaries के पास सिर्फ एक चीज़ होती है, एंड्योरेंस, और दूसरी चीज़ बिल्डअप। इनके अलावा उनके पास कुछ नहीं होता। बिल्डअप की वजह से वो ज़्यादा से ज़्यादा डिस्ट्रक्शन मचा सकते हैं ताकि वो स्ट्रॉन्ग दिखे, अपना स्ट्रॉन्ग अपीयरेंस दे पाए एनीमे में कि एक स्ट्रॉन्ग Legendary है। तो लुगिया ने एक इनडायरेक्ट एरोब्लास्ट से जमे हुए समुद्र को फाड़ दिया, पूरा ग्लेशियर तोड़ दिया और पूरी लोरेंस की शिप उड़ा दी। लेकिन ऐश के पिकाचू पे एक डायरेक्ट एरोब्लास्ट कुछ नहीं कर पाया Pokemon जर्नीज में। क्यों? क्योंकि सुप्रीम मैस्कोट्स भी तीन अटैक से कम में हरा नहीं सकते चैंपियन को, और नॉर्मल Mascot Legendaries तो एक हाई एलिट फोर लेवल के Pokemon को भी पांच अटैक करके भी ना हरा पाए। तो एनीमे को तुम जितना अलग समझते हो गेम से, उतना अलग बिल्कुल नहीं है एनीमे। एनीमे ऑलमोस्ट गेम से सिर्फ ट्वेंटी परसेंट अलग होगा, बाकी का एट्टी परसेंट गेम जैसा ही है। लोग बिल्कुल ही अलग करके बैठे हैं एनीमे को कि भाई एनीमे का कोई मतलब ही नहीं है गेम से। तो अब से अगर सुप्रीम मैस्कोट्स की अटैक पावर की बात करो तो ये समझ लेना कि उनकी attack power world champion level से ज़्यादा नहीं होती, वर्ल्ड चैंपियन लेवल की होती है। और जहां तुम डिस्ट्रक्शन की बात कर रहे हो तो पिकाचू के वन मिलियन वोल्ट्स थंडरबोल्ट ने मेगालोपोलिस के बहुत सारे स्टोन्स को तोड़ दिया था, और सोफोक्लीस के हिसाब से वो किसी स्टील या फिर किसी रॉक से कहीं ज़्यादा हार्ड था। और स्टाकाटाका जैसे अल्ट्रा बीस्ट इसी मेगालोपोलिस में रहते हैं और वहीं के पत्थरों से अपनी बॉडी बनाते हैं। तो स्टाकाटाका की स्टोन्स कितने हार्ड हैं मेरे को बताने की ज़रूरत नहीं है। तो इंडियन पोके ट्यूबर्स ने सत्यानाश कर रखा है मैस्कोट और Supreme Mascot Legendary पोकेमोन्स का, बिल्कुल खतरनाक वाला कर रखा है। तो अब मैं बोलूँ सच, तो जितना भी स्ट्रॉन्ग तुम्हें कोई पोके ट्यूबर बताता है ना इंडिया का, उतना स्ट्रॉन्ग कोई Pokemon नहीं होगा। अगर तुम्हें ओरिजिनल पावर निकालनी है उसकी, तो जितना स्ट्रॉन्ग वो बताता है उसको पाँच से डिवाइड कर दो, तो जितना एक परसेंट में आता है उतना स्ट्रॉन्ग होगा असली में वो Pokemon. तो इन द लास्ट मैं कहना चाहता हूँ कि सुप्रीम मैस्कोट्स को है इम्पॉसिबल हराना, लेकिन इनके जितनी अटैक पावर अचीव की जा सकती है आराम से, इनको हराना मुश्किल है। और इनकी इंड्योरेंस कमाल की है, इनकी इंड्योरेंस नॉर्मल पोकेमॉन्स लिटरली बिल्कुल तोड़ नहीं सकते, इनका इतना अच्छी ड्यूरेबिलिटी है।
तो नॉर्मल पोकेमॉन्स हरा नहीं सकते सुप्रीम मैस्कॉट्स को, लेकिन अटैक पावर सुप्रीम मैस्कॉट्स की भी उतनी ज़्यादा नहीं होती डैमेज डीलिंग में, ये बात सोच लेना। नॉन Legendary अटैक पावर उनकी जितनी अचीव कर सकता है फिनोमिने के साथ, बिना फिनोमिने के शायद नहीं कर सकता। तो इन द लास्ट में लास्ट बार कह रहा हूँ कि Legendary पोकेमॉन्स तबाही इसलिए ज़्यादा मचा पाते हैं क्योंकि उनको स्ट्रॉन्ग दिखाना होता है, और अगर कोई Pokemon ज़्यादा तबाही नहीं मचा सकता तो फैंस उसे घंटा स्ट्रॉन्ग समझेंगे। तो पोकेमॉन्स ने अपने अटैक पावर से कुछ डिस्ट्रॉय किया, उसको तुम किसी ट्रेनर को कितना डैमेज दे सकता है इससे कंपेयर नहीं कर सकते। ये दोनों कंप्लीटली अलग टाइप की अटैक पावर हैं। और चैंपियंस की बात कर रहा हूँ तो तुम लियोन के चारिज़ार्ड को देखो, एटर्नाटस के किसी भी अटैक से वो फेंट नहीं हुआ। आखिर में जब एटर्नाटस एटर्ना मैक्स में बदल रहा था तब उसकी जो रेडिएशन निकली उसने जाके लियोन के चारिज़ार्ड को फेंट किया। नॉर्मली कोई अटैक इसे फेंट नहीं कर पा रहा था। तो in the last mythical powers और कमाल की इंड्योरेंस और साथ ही साथ बहुत बड़ा बिल्डअप और बहुत सारी डिस्ट्रक्शन अटैक पावर, ये सब होता है किसी मैस्कोट या सुप्रीम mascot Legendary Pokemon के पास। लेकिन उनके पास डैमेज डीलिंग की अटैक पावर एक वर्ल्ड चैंपियन से ज़्यादा की नहीं होती। ये बात अच्छी तरह से बिठा लो। तो ये वीडियो तो यहीं पे खत्म होने वाली है। तो नेक्स्ट टाइम से मुझे टोकना मत कि मैस्कोट या सुप्रीम मैस्कोट के अटैक को कोई रोक नहीं सकता। पिकाचू ने इजीली वेल्टाल के अटैक को रोक लिया था, कायोगर के अटैक को रोक लिया था, पता नहीं किस किस के अटैक को रोक चुके हैं। तो नॉर्मल Mascot Legendary की अटैक पावर तो वैसे ही आउटकास्ट हो चुकी है, लेकिन जो सुप्रीम मैस्कोट हैं उनकी अटैक पावर से अभी तक एक भी Pokemon फेंट हुआ? बिल्कुल नहीं हुआ। और अगर तुम लोग अभी ड्रैगन एसेंट बोलने वाले हो कि ड्रैगन एसेंट ने दो दो प्राइमल्स को एक बार में नॉकआउट कर दिया, तो ऊपर आई कार्ड में एक वीडियो पड़ी है, उसे जाकर तुम देख सकते हो। तो ये वीडियो यहीं पे खत्म, बाय।